हेलो फ्रेंट्स, क्यूरियस हब के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और हम लोगोंने पिछले कुछ दिनों में गणित के बाड़े में पढ़ा था और अब जो है क्लास नाइन्थ का साइन्स में हम लोग चैप्टर वन पढ़ेंगे जो की है matter in our surroundings तो इस चैप्टर वन में हम लोग देखते हैं क्या हमारे आसपास जो भी तत्यों है तत्यों की जानकारी दी गई है हमारे आसपास हमारे आसपरोस में यानि हमारे चारोतरब जो भी तत्यों है उसके जानकारी इस अध्याय में दी गई है जैसा कि हम लोग अपने चारों तरफ देखते हैं तो हम लोग को बहुत सारी चीजें दिखाए देते हैं वेराइटी है वस्तों की वेराइटी हमको नजराती है अलग-अलग सेप में, अलग-अलग साइज में उसके अलग-अलग टेक्श्चर होते हैं और जो भी है इस उनिवर्स में जो भी इस उनिवर्स में है पुड़े में वो सब मेटेरियल से बना हुआ है जिसको साइंटिस्ट नाम देते हैं मैटर का उसको साइंटिस्ट कहते हैं तत्तो और क्या है क्या हम लोग जो हवा जिससे सांस लेते हैं सांस में जो हम लोग हवा लेते हैं वो भी एक तत्व है ठीक है उसके बाद जो हम पानी पीते हैं वो भी एक तत्व है खाना खाते हैं वो भी तत्व है सारे कुछ मेटर हैं चाहे वो इस्टोन ले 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 बादल ले ले तारे हैं पौधे हैं या फिर जानवर है एक झोटा सा बूंद अगर पानी का भी हो तब वो सब जो है चाहे वो आपका फिर पार्टिकल हो सैंड का सब कुछ जो है मैटर से मिलकर बना है तर्तों से बना है सब कुछ ही matter है सब कुछ ही तत्र है अगर हम लोग देखते हैं कि अपने चारों तरफ जो भी चीज है जो जगह छेखता है जो अस्थान ही घिरता है ठीक है और जिसके पास मास है उसका अपना एक वजन है तो क्या है कि दूसरे सब में हम सब कहा सकते हैं कि दोनों मास और अपने आसपरोस को समझने के लिए human being यानि कि हम जो मानव है वह अपने आसपरोस को समझने के लिए प्रयासरत है तो हम लोग प्रयास कर रहे हैं शुरू में जो इंडियन फिलोसफर थे जो भारतिया दार्शनिक लोग जो थे वह classify किये थे matter को उनके basic element के रूप में मतलब जिस चीज से वह बना है वो उनका मानना था किसी पांच चीज से मिल करके कोई भी matter बनता है कोई भी जो हमारे आसपर वस्तुएं हैं वो पांच चीजों से मिलकर बना है कौन-कौन छिति-जल-पावक गगन समीरा हम लोग यह चीज जानते थे छिति-जल-पावक और गगन सबीर इन पांचों चीज से मिलकर बना है जिसको अगर हम पंच तत्तों ही कह सकते हैं उसमें आएगा आपका एयर अर्थ पायर, स्काय और वाटर ठीक है तो हो गया उसमें कौन-कौन हवा है धरती है आग है ठीक है आसमान है और पानी है तो उन लोगों के अनुसार जितने भी चीज बने हुए थे वो इन ही पांच तत्तों से मिलकर बने थे यही पांच बैसिक एलिमेंट थे ठीक है पुड़ान ग्रीक के फिलास्फर जो थे मतलव ग्रीक में रहने वाले जो भी दार्शनीक हुए थे उन सब को सिमिलर क्लासिफिकेशन हुए था उनका उनके फिजिगल प्रपर्टी और केमिकल प्रपर्टी को, chemical nature जो होता है और physical property जो होती है उस पर ही वो लोग क्या करते हैं, उसको बाटते हैं, दो तरह का, दो तरह से बाट रहे हैं, आज कल के scientist, इस chapter में हम लोग पढ़ेंगे, उसके बारे में matter का physical property क्या है, और chemical expect जो है matter का, उसके बारे हम लोग जो अलग, इस पू पहला आता है point, physical nature of matter, ठीक है, इसके बारे में हम लोग जानते हैं, तो अब हम लोग इस point के बारे में जानेंगे, physical nature of matter, तो matter जो है, यह मिलकर बना है, particles से, ठीक है, छोटे-छोटे टुगरों से मिलकर बना है, लंबे से पहले की बात है, मतलब बहुत पहले की बात है, दो स school थे, उनका सोचना था, पहला का सोचना था, इस matter के बारे में, कि यह एक लंबे लकडी के तरह है, ठीक है, मतलब एक लंबा से टुक रहा है, लकडी के तरह है, मतलब continuous रहता है, जबकि दूसरे का मानना था, कि इसमें छोटे-छोटे particle होते हैं, बालू की तरह, तो दोनों schools का मानना, यानि दो तरह के लोग थे, schools को आप अगर देखते हैं, एजे school देखिए, या फिर दो तरह के लोग थे, उन दोनों का मानना था, एक का मानना था, कि matter जो है, वो एक लकरी का ब्लॉक जो होता है, उसकी तरह है, मतलब लगातार है, continuous है, जिसको हम लोग लकरी का पट रहा है, या लकरी का थकता, जो समझ लिजिए, उसकी तरह है, और वहीं दूसरे का मानना था, कि matter जो है, वो बालू की तरह है, मतलब सेंड के चोटे-चोटे particle जो होते हैं, उसके तरह है, तो हम लोग एक activity करके देखते हैं, उससे पता चलेगा nature क्या है, ठीक है, उसक उसमें mark कर लेना है level water का, अगर हम एक बिकर लेते हैं, normal है, कि अगर हम यहाँ पर मान लेजे, एक बिकर लेते हैं, ठीक है, अगर हम एक बिकर लेंगे, उसमें अगर हम पानी डालते हैं, यहाँ तक है पानी, और इसको हम यहाँ से mark कर लेते हैं, ठीक है, ऐसा ही आपको करन है कि उसको फिर वहां से मार्क आपको कर लेना है और उसमें वाटर का जो भी लेवल था तो उसको हम देख लेते हैं तो उसमें क्या करना है कुछ नमक हम लोग को घोलना है ठीक है नमक है चीनी है कुछ भी है help अगर एक glass rod का help अगर हम ले लें तो उससे घोल करके उसको घोल देते हैं अब जब करना है कि water के level में कोई changes आते हैं या ठीक है तो आप लोगों क्या लगता है कि उसमें नमक या चीनी घोलने से उस पानी में कोई change आएगा उसके level में कोई change आएगा ठीक है तो और वो disappear होता है पानी में घोली है अगर नमक या चीनी तो वो disappear हो जाता है ठीक है तो water का level क्यों नहीं change हुआ पहली बात यह है और दूसरी बात वो गया कहां यानि वो जो disappear हुआ जो dissolve हुआ जो है solution जो बनाया वो water और sugar का या फिर water और salt का तो वो गया कहां उसको देखना है तो इस question का answer देने के लिए क्या है क्या हम लोग को यह idea लगाना पड़ेगा अगर वो block like होता simple सी बात है अगर वो continuous होता एक लक्री के टुकरे पट्रे की तरह होता तो उसमें क्या होता अगर उस पर से कोई भी उपर डालेंगे कोई भी चीज डालेंगे तो वो उसमें अंदर नहीं जाकर के वो उपर अपना और जगह बनाएगा या अपना जगह स्थान हेरेगा ठीक है लेकिन हुआ क्या इसमें अगर एक चम्मच या दो चम्मच जो भी हम उसमें चीनी या नमक डाले थे वो पुड़ा घुल गया घ दिखा नहीं हमको दूसरी बात है क्या उसका भी क्वांटिटी बढ़ा नहीं अगर उसमें हम देखे जो मार्क लेवल था उससे उपर वो पानी नहीं गया चीनी या नमक खोलने के बाद भी है अब दूसरा इसी में पॉइंट आता है क्या हाव स्मॉल आर दीज पार्टिक पर मैगनिट का और डिजॉल करना है उसको 100 मिलिलिटर वाटर में ठीक है तो उसमें से एप्रॉक्सिमेटली जो है 10 मिलिलिटर सल्यूसन निकालना है और उसको 10 मिलिलिटर निकालके 90 मिलिलिटर क्लियर वाटर में डालना है मतलब जो 100 मिलिलिटर हम पानी लिये थे और उसम जेंगी कलर आता है घर में होली भगर हमें ग्रीन टाइप में जो होता है उसका चैनली कलर उसका विए आप तीन पार्टीकल उठा सकते हैं अगर उसको हम डालते हैं, तो क्या होता है, 100 ml पानी में वो dark color छोड़ेगा, ठीक है, उससे 10 ml पानी हमको निकालना और फिर fresh 90 ml में डालना है, ठीक है, फिर just वही process हमको 3 बार, 4 बार दोभडाने हैं, मतलब 90 ml में 10 ml मिला है, फिर वो जो पुरा 100 बेरा, उससे फिर 10 निकाले, 90 तो जब हम ऐसा करते हैं, तो आपको क्या दिखाता है, क्या छोटा छोटा जो potassium per magnet का आपका टुकरा था, crystal जो था, वो क्या किया, क्या एक large volume जो water का था, उसमें color करने में, वो सक्षम है, उतने में वो रंग ला सकता है, लगवग, लगवग, 1000 लिटर तक में, आपको वो र ऐसा हुआ, ऐसा क्यों करने में संभव हुआ, अगर वो लकरी के पट्रे की तरह होता, लकरी के तक्ते की तरह होता, तो क्या होता, कि वो particle उसमें एक दूसरे में मिल नहीं पाता, गूल नहीं पाता, लेकिन क्या है, कि वो छोटे-चोटे particle हैं, और इतने छोटे हैं, कि वो कर सकता है जो कि अपने आपको हमेशा और छोटे और छोटे टुक्रे में डिवाइड करता चला जा रहा था पोटेसियम पड़ मैंगनेट का जो एक क्रिश्टल था उसका जो पार्टिकल था वो अपने आपको छोटे छोटे टुक्रे में और डिवाइड करते आ रहा था तब कर सकते हैं दो मिलिलेटर डिटॉल का लेना है और इवन आप उसका स्मेल डिटक्ट कर सकते हैं अगर आपको कलर ना भी दिखे वैसे अगर आप नॉर्मल पानी में डिटॉल को डालते तो वह वाइट कलर बनाता हुआ जाता है ठीक है ठीक है दूधिया रंग हमको नहीं सुच करते हैं मतलब 100 मिलिलेटर से 10 निकाले अगले डमबे में डाले तो वैसे करें तो कुछ दूरी तक हमको उसका स्मेल देखने को मिलेगा और वह स्मेल जो है हम महसूस कर सकते हैं उसको सूंकर ठीक है उसके बाद आता है वन पॉइंट्ट डू आता है करेक्टरिस्टि मतलब है कि particle जो matter का होता है इतना small होता है इतना छोटा होता है कि हम उसकी कलपना भी नहीं कर सकते है उसका size इतना छोटा है कि हम उसकी कलपना नहीं कर सकते है ठीक है और वहीं अब आता है particle of matter have space between them मतलब जो matter के particle है उनके बीच में space होता है इसके बारे में चर्चा होगी कल फ सारे में जानेंगे ठीक है तब तक के लिए अगर चैनल आपको अच्छा लगता है इसके पॉइंट्स आपको अच्छे लगते हैं कोई वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आयकर को दबाएं और के नॉटिक आल पर आप क्लिक करें तब आपको इससे जुड़े हुए सारे नोटिफिकेशन्स मिलते रहेंगे तब तक के लिए थैंक्यू बबाए टेक क्यार